हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains वो चैनल जहां पर आपको बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन मिलती है, चाहे बच्चा किंडरगार्टन में हो या क्लास ट्वेल्थ में हो, बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन मिलती है। इस चैनल में आपको सारे फेमस बुक्स, चाहे आपका एनसीईआरटी हो, ncert Exemplar हो या किसी भी फेमस ऑथर के बुक्स हो, उसका सॉल्यूशन वीडियो आपको बिल्कुल फ्री मिलता है। और ऐसा भी नहीं है कि यहां पर आपको कोई, आपने एक दो वीडियो देखे हो उसके बाद कोई आपको पेड सब्सक्रिप्शन लेना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ठीक है, बिल्कुल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहां पर चीजें मिलती हैं with quality content and experience and expert teacher के साथ। ठीक है, तो इसी अच्छे बात के साथ शुरू करते हैं। आज हम देखेंगे आपके class 10th physics का human eye and the colourful world में एग्जाम्पलर क्वेश्चन, और उसमें हम बात करने वाले हैं आज लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने खत्म किया था शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, तो आज देखते हैं लॉन्ग आंसर क्वेश्चन। तो ध्यान से आप लोग देखना, शुरू करते हैं। चलें देखें यहां पर क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर 25 में। ठीक है, बिल्कुल सारे क्वेश्चन थियोरेटिकल हैं। ठीक है, इसमें कोई न्यूमेरिकल्स आपको नहीं मिलेगा इस पूरे लॉन्ग आंसर में। ठीक है, तो ध्यान से देखें आप लोग। Explain the structure and function of human eye. How are we able to see nearby as well as distant object? पहले तो आपको बतानी है जो आपका human eye है उसके स्ट्रक्चर को लेके, उसके फंक्शन को लेकर के, और फिर यह बताना है आपको कि कैसे हम देख पाते हैं दूर का ऑब्जेक्ट और पास का ऑब्जेक्ट, है ना। तो इसके बारे में अपन को आंसरिंग करनी है। चलो तो हम पहले देखते हैं कि human eye का फंक्शन और उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। देखो ध्यान से, यहां पर यह human eye आपको दिख रहा है। हम कहते हैं जो human eye है वो उसका डायमीटर अप्रोक्सीमेटली 2.3 सेंटीमीटर के आसपास होता है, है कि नहीं? ठीक है, तो ये है आपका डायग्राम human eye का। अब यहां पर देखें क्या-क्या चीजें यहां पर यहां पर लेबल्ड है, उसको देखते हैं हम लोग। पहला शुरुआत करते हैं हम लोग कॉर्निया से। ये कॉर्निया क्या होता है? तो कॉर्निया मतलब जो आपके आंखों का जो एकदम आउटर मोस्ट लेयर होता है, आउटर मोस्ट लेयर, ये एक ट्रांसपेरेंट लेयर होता है एंड टफ लेयर होता है, टफ मेम्ब्रेन कहते हैं इसे हम लोग। It is a transparent and tough membrane. ठीक है, और मैक्सिमम जो लाइट एंटर होती है आंखों में उसका रिफ्रैक्शन होता है इस कॉर्निया के थ्रू। ठीक है, तो cornea is a transparent and tough membrane. ठीक है, and the maximum refraction of light done by this cornea. ठीक है, यहां पर एक परत सी होती है, एक लेयर होती है, उसे को हम बोलते हैं कॉर्निया। ठीक है, चलो तो जो मैंने बोला कॉर्निया को लेके वो यहां पर मेंशन है। नाउ इस कॉर्निया के बाद हम आते हैं कहां पर, आयरिस पर। यह रहा आपका आयरिस।
ये रहा आपका आयरिस, ठीक है। ये आयरिस क्या होता है? तो ये जो आपको दिख रहा है ये ब्लैक कलर का, ठीक है, तो हम आयरिस बोलते हैं। Iris is a circular diaphragm, ठीक है, iris is a circular diaphragm which is responsible for the colour of eye. आंखों का कलर जो बोलते हैं ना, किसी का ब्लैक आई, किसी की ब्राउन आई, तो ये जो कलर है ना उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? वो आयरिस, ठीक है। तो iris is a circular diaphragm which is responsible for colour of the eye, ठीक है। एंड ये जो आयरिस है आपका, आयरिस, ये क्या आयरिस क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता है, ठीक है कि नहीं है? इस आयरिस के सेंटर में एक होल होता है जिसे हम क्या कहते हैं? प्यूपिल। इस आयरिस के सेंटर में एक होल होता है जिसे हम कहते हैं प्यूपिल। ये देखो, ये आपको दिख रहा है, ये आयरिस है, इसके सेंटर में एक होल है जिसे हम क्या बोलते हैं? प्यूपिल। तो प्यूपिल से लाइट रेज अंदर जाती है, है कि नहीं? ठीक है। तो आयरिस क्या करता है? प्यूपिल के साइज को कम ज्यादा करता है बाय कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स। Is it clear? वो क्यों आपका रिलैक्स या कॉन्ट्रैक्ट होता है? प्यूपिल का साइज कम ज्यादा क्यों करता है वो? क्योंकि कितना लाइट एंटर होना चाहिए वो डिसाइड करता है कौन? साइज ऑफ प्यूपिल, है कि नहीं? जैसे मान लो कि तुम अगर सपोज करो कि, अ, तुम बहुत ही ब्राइटर एरिया में खड़े हो, ठीक है, दोपहर है बिल्कुल, धूप बहुत ज्यादा है, ठीक है, वहां पर तुम खड़े हो, तो वहां पर लाइट की इंटेंसिटी ज्यादा है, तो ज्यादा लाइट अंदर आएगी, लेकिन जो आपका आयरिस है वो अपने आप को कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा ताकि कम लाइट आए अंदर, ठीक है कि नहीं है? मतलब वहां पर प्यूपिल का साइज कम हो जाएगा, ठीक है। वहीं अगर तुम ऐसे एरिया में खड़े हो जहां पर लाइट की इंटेंसिटी बहुत कम है, ठीक है, तो वहां पर उस केस में ये आयरिस क्या हो जाएगा? रिलैक्स, मतलब प्यूपिल का साइज क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, ताकि ज्यादा लाइट अंदर आ सके। तो according to intensity of light surrounding, ठीक है, ये प्यूपिल का साइज कम ज्यादा होता है बाय रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन ऑफ आयरिस, है कि नहीं? तो हम कहते हैं कि जो आयरिस है वो साइज ऑफ प्यूपिल को एडजस्ट करता है, है कि नहीं? क्लियर है? ठीक है, चलो तो अब देखो यहां पर ध्यान से मैंने लिखा है iris, it is a circular diaphragm which provide colour to eye and it control the size of pupil. और प्यूपिल क्या करता है? Pupil is a hole in iris, ठीक है, which regulate the amount of light entering the eye. मतलब कितना लाइट अंदर एंटर होना है वो कौन डिसाइड करता है? प्यूपिल, उसका साइज। Is it clear? ठीक है, तो ये तीन चीजें हो गई अभी यहां पर। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट रेटिना को लेकर के। देखो ध्यान से, रेटिना, रेटिना क्या होता है, ध्यान देना।
ये देखो, ये होता है inner most layer of the eye. Inner most layer जो आई की होती है उसे हम कहते हैं रेटिना, ठीक है। तो रेटिना एक स्क्रीन की तरह बिहेव करती है जहां पर इमेज का फॉर्मेशन होता है, है ना। देखो क्या होता है, लाइट जब अंदर आती है तो मैक्सिमम रिफ्रैक्शन किसके द्वारा हो जाता है, कॉर्निया के थ्रू, ठीक है। फिर अंदर होता है आई लेंस, उसको लेके पढ़ेंगे अभी अपन, ठीक है। अंदर क्या होता है, आई लेंस। उस आई लेंस से फोकस होकर के रेज, मतलब कन्वर्ज होकर रेज कहां पर मीट करती हैं, रेटिना पर मीट करती हैं, ठीक है। तो retina is the inner most layer at which image is formed. Is it clear? ठीक है कि नहीं? ओके, तो ये मैंने आपको बताया रेटिना को लेके। एक बार पढ़ते हैं यहां पर भी। Retina is the innermost layer which contain two type of cell called as rod shaped cell and cone shaped cell. सुनना ध्यान से, मैंने आपको यह तो बताया कि रेटिना एक इनर मोस्ट लेयर होता है जहां पर इमेज बनती है, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, यहां पर ये जो रेटिना है इसमें दो टाइप के सेल पाए जाते हैं, एक होता है रॉड शेप्ड सेल और एक होता है कोन शेप्ड सेल, ठीक है। ये जो कोन शेप्ड सेल है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कलर के लिए। मतलब अगर किसी इंसान को कोन शेप्ड सेल की कमी हो जाए, ठीक है, तो वहां पर उसको बोलते हैं कलर ब्लाइंडनेस हो गया उसको, वो कलर को डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएगा फिर, है कि नहीं। तो कोन शेप्ड सेल जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, कलर के लिए। और जो रॉड शेप्ड सेल होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होता है इंटेंसिटी ऑफ लाइट को डिस्टिंग्विश करने के लिए, ठीक है कि नहीं है। तो ये दो टाइप के सेल पाए जाते हैं रेटिना के अंदर। Is it clear? एक और बात मैं आपको बता दूं कि रेटिना क्या करता है, जैसे ही लाइट एनर्जी रेटिना पर फॉल होती है, ठीक है, तो वो रेटिना क्या करता है, उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है, है ना। और वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स किसमें जाती हैं, ब्रेन में जाती हैं वाया ऑप्टिक नर्व, ठीक है। ये देखो यहां पर ये ऑप्टिक नर्व है, तो यहां से जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स होंगी वो जाएंगी कहां पर, ब्रेन में, ठीक है कि नहीं है। और ब्रेन उसको इंटरप्रेट करता है और फिर हम चीजों को देख पाते हैं। तो ऐसी कहानी होती है, ठीक है। चलो, तो हमने देख लिया अभी व्हाट इज रेटिना, ठीक है। नाउ अभी मैंने बताया आपको ऑप्टिक नर्व को लेकर के भी कि ऑप्टिक नर्व क्या होता है। It connect eye to brain, it transmit signal from retina to brain. अभी मैंने वो बात कह दी आपको मैंने, ठीक है, कि ऑप्टिक नर्व के थ्रू ही सिग्नल जाती है रेटिना से ब्रेन की तरफ, ताकि ब्रेन उसको इंटरप्रेट कर पाए और हम चीजों को देख पाए। Is it clear? ठीक है। एंड लास्ट में जो मैं बात कर रहा था आपका आई लेंस की, ठीक है, आंखों के अंदर एक लेंस होता है, ठीक है, उसे हम कहते हैं आई लेंस, जिसका जो शेप है वो कॉन्वेक्स जैसा होता है, बाई कॉन्वेक्स लेंस होता है अंदर, ठीक है। आप देखो यहां पर ध्यान से, यह है आपका कॉन्वेक्स लेंस, इसी को कहते हैं हम लोग आई लेंस, ठीक है, दिस, दिस वन, ये वाला होगा आपका आई लेंस, है कि नहीं? तो ये कॉन्वेक्स शेप का होता है, ठीक है कि नहीं है? और ये एक जेली लाइक सब्सटेंस से बना होता है, ठीक है, मतलब ये फ्लेक्सिबल होता है, इसके साइज को हम कम ज्यादा कर सकते हैं। मतलब ये आपका कॉन्वेक्स है ना, ठीक है, आई लेंस, इसको हम अगर रिलैक्स करेंगे तो ये ऐसा हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। तो हम आई लेंस के फोकल लेंथ को चेंज कर सकते हैं with the help of ciliary muscles. ये देखो, ये होते हैं सिलियरी मसल्स, ये देख रहे हैं आपको येलो कलर का, ये सिलियरी मसल्स है। ये सिलियरी मसल्स ही क्या करते हैं, उस आई लेंस के फोकल लेंथ को कम ज्यादा करते हैं, ठीक है। इसी को हम कहते हैं accommodation of eye. Is it clear? तो eye lens is a convex lens, ठीक है, which is made up by jelly like substance. अब यहां पर हम देखते हैं एक और, इस कॉन्वेक्स लेंस के बाद एक आपको दिख रहा है यहां पर, ये जो आपको ब्लू पोर्शन दिख रहा है, इसे कहते हैं हम लोग विट्रस ह्यूमर, इसे कहते हैं हम लोग विट्रस ह्यूमर। तो विट्रस ह्यूमर जो है ना, ये एक विस्कस लिक्विड है, ठीक है, जिसको हम लोग यूज करते हैं, मतलब जिसका काम होता है इस आई के शेप को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। तो ये जो विट्रस ह्यूमर है, it is responsible to maintain the shape of eye, that's it. ये उसका काम होता है विट्रस ह्यूमर का। तो मैंने यहां पर विट्रस ह्यूमर में लिखा है, it is a clear gel and it maintain the shape of eye, ठीक है। तो ये थे आपके सारे स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस कर लिया हमने, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, वर्किंग कैसे होती है human eye में। देखो, जब कोई ऑब्जेक्ट को देखना है, ठीक है, तो वहां से रेज एमिट होंगी, तो वो रे अपने आंखों के अंदर एंटर होंगी, और मैक्सिमम मैक्सिमम रिफ्रैक्शन मैंने बताया था आपको कि कॉर्निया के थ्रू हो जाता है, ठीक है, और फाइनल फोकसिंग किसके थ्रू होती है, आई लेंस के थ्रू, और फाइनल फोकसिंग कहां पर होती है, रेटिना पर, ठीक है। अब आपको पता है कि रेटिना एक स्क्रीन है, और स्क्रीन पे इमेज कैसी बनती है, रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। तो रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनती है कहां पर, स्क्रीन पर, मतलब रेटिना पर। लेकिन हम तो चीजों को देख पाते हैं सीधा, तो क्या होता है वहां पर कि रेटिना क्या करता है, उस इलेक्ट्रिकल एनर्जी, सॉरी, उस लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करेगा। फिर वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जाएंगे आपके ब्रेन में वाया ऑप्टिक नर्व, और ब्रेन उसको सेंस करेगा, और फिर हम चीजों को देख पाते हैं।
है कि नहीं? ठीक है, तो ये होता है proper working of eye. Is it clear? तो ये बातें मैंने यहां पर लिखी हुई हैं कि when light enter to eye, most of the refraction done by cornea, only final focusing is done by eye lens. Therefore real and inverted image form on retina. Retina convert the light energy into electrical signal which transmit to brain via optic nerve, and brain interpret the signal and therefore I see the object. Is it clear? ठीक है, चलें, यहां तक मैंने आपको जवाब दिया सिर्फ इसके एक पार्ट का। क्वेश्चन में एक और पार्ट भी तो है, वो क्या है सवाल, एक बार पढ़ लेते हैं। How are we able to see nearby as well as distant object? कैसे अपना जो आई है वो दूर का ऑब्जेक्ट और पास का ऑब्जेक्ट देख पाता है? तो मेरी बात को सुनो ध्यान से। अगर आपको दूर का ऑब्जेक्ट देखना है तो उसके लिए आई लेंस का पावर कम कम चाहिए, और अगर पावर कम चाहिए तो फोकल लेंथ ज्यादा चाहिए। ठीक है, मतलब दूर का देखने के लिए फोकल लेंथ इंक्रीज करना होता है। ठीक है, एंड उसी तरीके से अगर मुझे पास का देखना है तो वहां पर पावर ज्यादा चाहिए, मतलब फोकल लेंथ कम चाहिए, और फोकल लेंथ कम करने के लिए उसको कॉन्ट्रैक्ट होना पड़ेगा। ठीक है, देखो आप ध्यान से, जब रिलैक्स करते हैं तो ये रिलैक्सिंग मोड है उसका, आई लेंस का, तो यहां पर फोकल लेंथ ज्यादा होगा। ठीक है, वहीं अगर मैंने कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है कि नहीं है, तो यहां पर फोकल लेंथ कम हो जाएगा। तो दूर का देखने के लिए रिलैक्स होना पड़ता है और पास का देखने के लिए कॉन्ट्रैक्ट होना पड़ता है, ताकि फोकल लेंथ इंक्रीज और डिक्रीज हो पाए। ठीक है, तो ये कौन काम करता है? ये आपका सिलियरी मसल करता है। सिलियरी मसल जो है ना, वो आई लेंस के फोकल लेंथ को कम ज्यादा करता है, ताकि हम दूर का और पास का देख पाए। Is it clear? तो मैंने ये बातें लिखी हैं जो मैंने बोला आपसे। We see nearby as well as far object by adjusting the focal length of eye lens with the help of ciliary muscles. Is it clear? ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट। लॉन्ग आंसर है तो इतना सब कुछ तो आपको लिखना ही पड़ेगा यार, ठीक है कि नहीं है? चलो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है। देखो, ध्यान दें आप लोग यहां पर क्वेश्चन नंबर 26 में क्या बोलता है, when do we consider a person to be myopic और हाइपरमेट्रोपिक। कब हम बोलते हैं कि ये पर्सन मायोपिक है या हाइपरमेट्रोपिक है, ठीक है, okay. Explain using diagram how the defect associated with myopic and hypermetropic eye can be corrected. ठीक है, डायग्राम की हेल्प से बताना है कि कैसे मायोपिक और हाइपरमेट्रोपिक पर्सन को तुम करेक्ट कर पाओगे, उसके डिफेक्ट को तुम करेक्ट कर पाओगे। ठीक है, चलो पहले डिस्कस करते हैं कि कैसे हम कंसिडर करते हैं कि पर्सन को मायोपिया हो गया है कि हाइपरमेट्रोपिया हो गया है। सुनना ध्यान से, अगर किसी को दूर का नहीं दिखता है तो उसको मायोपिया हो गया है। मायोपिया का मतलब होता है शॉर्ट साइटेडनेस, मतलब उसको पास का दिखता है, उसको दूर का नहीं दिखता है। ठीक है, तो when person see, when person unable to see distant object, then he is, he और हर सफरिंग फ्रॉम मायोपिया, है कि नहीं? ठीक है कि नहीं है? चलो अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। मैंने कहा दूर का नहीं दिखता उसको, मतलब उसको मायोपिया हो गया है। ठीक है, इतना क्लियर है। ओके, अगर किसी पर्सन को मायोपिया हो गया है तो उसको करेक्ट कैसे करते हैं? तो उसको हम करेक्ट करते हैं बाय प्रोवाइडिंग कॉन्केव लेंस, है ना। कॉन्केव लेंस प्रोवाइड करके हम उसको करेक्ट कर सकते हैं। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, क्यों, ठीक है, सुनना ध्यान से, यहां पर पूरे कॉन्सेप्ट को सुनना आप लोग। देखो, अगर वो दूर का नहीं देख पा रहा है, मतलब उसका पावर कम नहीं हो पा रहा है, क्योंकि दूर का देखने के लिए पावर कम चाहिए, है कि नहीं? मतलब उसका पावर कम नहीं हो पा रहा है, उसका पावर मतलब बढ़ गया है। ठीक है, तो तुम जब डॉक्टर के पास जाते हो ना और बोलते हो कि मुझे दूर का नहीं दिख रहा है, तो यही बोलेगा अच्छा आपका पावर बढ़ गया है। ठीक है कि नहीं है? पावर बढ़ गया है मतलब जो दूर से रेज आ रही होंगी, ठीक है, वो मीट रेटिना से पहले ही हो जा रही हैं, रेटिना तक पहुंच ही नहीं पा रही है। ठीक है, दूर वाली रेज जब अंदर आ रही हैं, मतलब डिस्टेंट ऑब्जेक्ट से जो रेज आ रही हैं वो रेटिना से पहले ही मीट कर रही हैं, क्योंकि तुम्हारे आंखों का पावर बढ़ा हुआ है, है कि नहीं? ये देखो डायग्राम, दूर की जो रेज आ रही हैं, ठीक है, वो आपका रिफ्रैक्शन के बाद रेटिना तक पहुंच ही नहीं पा रही है, यहीं पर उसकी मीटिंग हो गई है। और अगर दूर का देखना है तो इमेज कहां बनना चाहिए? रेटिना पर बनना चाहिए, तभी तुम देख पाओगे। Is it clear? ठीक है, मतलब इस पर्सन का पावर बढ़ा हुआ है, मुझे पावर को कम करना है, तो पावर को कम करना है तो मुझे उसको नेगेटिव पावर देना पड़ेगा ना, क्योंकि देखो उसका आई लेंस जो है वो कॉन्वेक्स शेप का है और कॉन्वेक्स का पावर कैसा होता है? पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो पॉजिटिव चीज बढ़ी हुई है, मुझे उसको कम करना है ताकि वो दूर का देख पाए, तो हमें उसको नेगेटिव पावर देना होगा ना, और कॉन्केव लेंस का नेगेटिव पावर होता है, तो हम क्या देते हैं उसको? नेगेटिव पावर देते हैं, है कि नहीं? मतलब कॉन्केव लेंस। अब देखो कॉन्केव से वो कैसे आपका क्योर हो गया, मतलब करेक्ट हो गया। देखो ध्यान से, ये देखो मैंने उसको दिया कॉन्केव लेंस, ठीक है। अब क्या हुआ सुनना ध्यान से, ठीक है। सुनो, आप बताओ एक नॉर्मल आई का फार पॉइंट कितना होता है? नॉर्मल आई का फार पॉइंट कितना होता है? इंफिनिटी, ठीक है। लेकिन जो मायोपिक पर्सन है, क्या उसका फार पॉइंट होगा इंफिनिटी? नहीं, क्योंकि वो दूर का अच्छे से नहीं देख पाएगा, ठीक है। तो उस मायोपिक पर्सन का फार पॉइंट एक पर्टिकुलर डिस्टेंस होगा। मान लो वो ये बोलता है कि भाई मैं सिर्फ दो मीटर तक देख पाऊंगा, दो मीटर के बाद नहीं देख पा रहा हूं यार मैं, है कि नहीं? ठीक है, मतलब उस मायोपिक पर्सन का फार पॉइंट कितना होगा? दो मीटर, ठीक है। मतलब अगर कोई दूर वाले ऑब्जेक्ट को अगर उस दो मीटर तक लेके आ जाए तो हम देख लेंगे उसको, मतलब वो मायोपिक पर्सन उसको देख लेगा, है कि नहीं? तो ये कॉन्केव लेंस क्या करता है, वो दूर वाले ऑब्जेक्ट को, वो दूर वाला जो ऑब्जेक्ट है उसकी इमेज बना देता है कहां पर? इस मायोपिक पर्सन के फार पॉइंट पर। ये उसका फार पॉइंट है। मान लो एग्जांपल मैंने लिया ये दो मीटर है, ठीक है। तो आप देखो दूर वाला ऑब्जेक्ट से जब रेज आई पैरेलल, ये डाइवर्ज होंगी और डाइवर्ज को जब प्रोड्यूस करोगे तो यहां पर उसकी मीटिंग होगी। मतलब दूर वाले ऑब्जेक्ट की इमेज बना दिया कहां पर उसने? इसके फार पॉइंट पर। अब ये बड़ा खुश हो गया, हां भाई वो दूर वाला पास दिख रहा है, पास आ गया है वो, अब मैं उसको देख लूंगा, तो हो गया करेक्ट वो, ठीक है कि नहीं है? तो क्या होता है जब भी हम उसको कॉन्केव लेंस देते हैं ना, तो वो दूर वाले ऑब्जेक्ट की इमेज उसके फार पॉइंट पे बना देता है, फिर हम आराम से उसको देख पाते हैं। Is it clear? ठीक है, तो ये कहानी थी आपकी मायोपिया की। अब हम बात करते हैं हाइपरमेट्रोपिया। हम कब कहेंगे कि पर्सन सफरिंग फ्रॉम हाइपरमेट्रोपिया? सुनना ध्यान से, हाइपरमेट्रोपिया मतलब लॉन्ग साइटेडनेस, मतलब उसको दूर का दिखता है लेकिन पास का नहीं दिखता है, है कि नहीं? मतलब person unable to see nearby object. अब मेरी बात को सुनना, जो नॉर्मल आई होता है वो 25 सेंटीमीटर तक अच्छे से देख पाता है, मतलब 25 सेंटीमीटर के ऑब्जेक्ट को अच्छे से देख पाता है वो। मतलब least distance of distinct vision कितना होता है? 25 सेंटीमीटर, ठीक है। लेकिन जिसको हाइपरमेट्रोपिया हो गया है ना, ठीक है, वो कहता है कि भैया मैं 50 के बाद देख पा रहा हूं मैं, मतलब हाइपरमेट्रोपिक पर्सन जो है ना, ठीक है, उसको, उसका जो नियर पॉइंट है वो 25 के जगह 50 है। मतलब अपने सामने रखे हुए किताब को वो नहीं पढ़ पा रहा है, है कि नहीं, क्योंकि वो पास में है। उसको तुम दूर कर दोगे ना तो देख लेगा अच्छे से, है कि नहीं। मतलब हाइपरमेट्रोपिक पर्सन जो है ना, उसका नियर पॉइंट रिसीड हो जाता है, दूर हो जाता है। Is it clear? ठीक है, ओके। मतलब वो पास का नहीं देख पा रहा है, मतलब उसका पावर बढ़ नहीं पा रहा है, क्योंकि पास का देखने के लिए पावर को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। मतलब उसका पावर बढ़ नहीं पा रहा, मतलब उसका पावर कम है, मतलब हाइपरमेट्रोपिक पर्सन का पावर कम रहता है, है कि नहीं। अब मुझे उसके पावर को बढ़ाना है, तो अगर पावर को बढ़ाना है तो मुझे उसको पॉजिटिव पावर देना होगा, और मुझे पॉजिटिव पावर देना है मतलब मुझे उसको कॉन्वेक्स लेंस देना होगा, है कि नहीं। कॉन्वेक्स लेंस की हेल्प से वो फिर पास वाले ऑब्जेक्ट को देख पाएगा। Is it clear? ठीक है, तो देखो ध्यान से यहां पर सुनना ध्यान से, ये देखो, ये है आपका हाइपरमेट्रोपिक आई, ठीक है। क्या होता है देखो, जो पास में ऑब्जेक्ट होता है वहां से जो रेज निकलती है, ठीक है, उसकी इमेज रेटिना की जगह पर रेटिना के बिहाइंड में बन जाती है। तो पास वाले ऑब्जेक्ट की इमेज रेटिना पर नहीं बन पा रही है, मुझे इसको रेटिना पर बनवाना है, है कि नहीं। तो क्या करेंगे हम लोग यहां पर कॉन्वेक्स लेंस लगाएंगे। वो क्या करेगा, पास वाले ऑब्जेक्ट की इमेज दूर कर देगा, ठीक है। तुम बताओ, मैंने कहा कि नॉर्मल आई का जो नियर पॉइंट होता है वो 25 सेंटीमीटर होता है, ठीक है, लेकिन हाइपरमेट्रोपिक का 25 सेंटीमीटर नहीं होगा। मान लो उसका कितना है, 50 सेंटीमीटर है। तो वो जो कॉन्वेक्स लेंस लगाया तुमने, ठीक है, वो क्या करेगा, उस 25 वाले ऑब्जेक्ट की इमेज बना देगा कहां पर, 50 पर, क्योंकि वो दूर का ऑब्जेक्ट देखने में कंफर्टेबल है, है कि नहीं। तो इस ऑब्जेक्ट का इमेज इस लेंस ने कहां बना दिया, देखो ऐसे पीछे की तरफ बना दिया, है कि नहीं। अब इसको ये आराम से देख पाएगा, है कि नहीं। मतलब अब यहां पर इमेज कहां पर बनेगी, रेटिना पर बनेगी। Is it clear? ठीक है, तो यहां पर कॉन्वेक्स ने क्या किया, पास वाले ऑब्जेक्ट की इमेज दूर बना दी ताकि उस वो जो आई लेंस है वो उसको अच्छे से देख पाए, ठीक है। तो इन शॉर्ट मैं कहता हूं आपसे, ठीक है, कि अगर किसी इंसान को दूर का देखने में दिक्कत हो रही है, मतलब उसको मायोपिया है, उसको करेक्ट करने के लिए कॉन्केव लेंस देना होगा, पहली बात। दूसरा, अगर किसी को पास का देखने में दिक्कत हो रही है तो वो हाइपरमेट्रोपिया है, उसको करेक्ट करने के लिए कॉन्वेक्स लेंस देना होगा। Is it clear? ठीक है, चलें, तो ये आपका है करेक्शन ऑफ हाइपरमेट्रोपिया भी। क्लियर है आप लोग को? एक बार आप इसको भी नोट कर लें।
यहां से। फिर ये कर लें नोट आप, फिर ये कर लें, ठीक है। चलें अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, देखो ध्यान से, 27 में बोलता है explain the refraction of light through a triangular glass prism using a ray diagram. ठीक है, रे डायग्राम की हेल्प से मुझे रिफ्रैक्शन समझाना है एक ग्लास प्रिज्म के थ्रू। ठीक है, फिर hence define the angle of deviation also. Okay, ठीक है, चलो देखते हैं यहां पर, बहुत सिंपल टॉपिक है ये, देखो ध्यान से। ये है आपका एक रेक्टेंगुलर प्रिज्म, ठीक है, दिख रहा है आपको यहां पर। आप देखो ये जो आपका सरफेस है एबी, इस पे रे ऑफ लाइट इंसिडेंट हो रही है एंड आफ्टर रिफ्रैक्शंस इस वाले सरफेस से इमर्ज हो रही है, है कि नहीं? ठीक है, यहां पर जिस फेस पे इंसिडेंट हुआ है और जिस फेस से इमर्ज हुआ है, उन दोनों फेस के बीच का जो एंगल होता है उसे कहते हैं एंगल ऑफ प्रिज्म। तो यहां पर ए क्या है आपका एंगल ऑफ प्रिज्म है। ठीक है, अब देखो ध्यान से समझाता हूं मैं आपको। ये देखो, ये इंसिडेंट रे है ना, यहां पर ये नॉर्मल, ये एम एन एम, ये क्या है, नॉर्मल है ये। ठीक है, आप बताओ ray of light travelling from rarer to denser then bending toward the normal. तो आप बताओ इसको जाना चाहिए था सीधा, लेकिन वो नॉर्मल की तरफ बेंड हो गया। तो ये आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। ठीक है, अब देखो ये आपका रिफ्रैक्टेड रे, तो इस सरफेस के लिए जो रिफ्रैक्टेड रे है वो इस सरफेस के लिए क्या होगा, इंसिडेंट रे होगा। तो ये देखो ये इंसिडेंट हुआ, यहां पर ये नॉर्मल होगा। ठीक है, नॉर्मल का मतलब क्या होता है, सरफेस के परपेंडिकुलर। तो देखो ये परपेंडिकुलर है कि नहीं, देखो परपेंडिकुलर है कि नहीं। ठीक है, चलो अब ध्यान देना। तो यहां पर देखो ray of light travelling from denser to rarer, और डेंसर टू रेयरर में क्या होता है, bending away from the normal. तो देखो इसको जाना चाहिए था सीधा, लेकिन वो नॉर्मल से दूर बेंड हो गया है। तो ये है आपका इमरजेंट रे और ये है आपका incident ray. Is it clear? तो ये आपका एक्सप्लेनेशन हो गया with the help of labelled ray diagram, है कि नहीं? यहां पर बस आपको अंग्रेजी में लिखनी है कि incident ray hit on surface AB, ठीक है, then after refraction it emerge from AC, ठीक है, ये सब आपको इंग्लिश में लिखना है जो कि मैंने यहां पर लिखा हुआ है, है कि नहीं? चलो अब मैं बताता हूं what is angle of deviation. सुनना ध्यान से, एंगल ऑफ डेविएशन का मतलब कितने एंगल से वो इंसिडेंट रे फाइनली डेविएट हो गया है अपने पाथ से।
ठीक है, तो तुम देखो यहां पर ध्यान से सुनो, आप बताओ ये आपका ओरिजिनल इंसिडेंट रे है, इसका जो पाथ है वो ऐसा होना चाहिए, मतलब अगर ये प्रिज्म नहीं होता तो ये रे ऐसे जाता, लेकिन प्रिज्म की वजह से क्या हो गया, पहले ये ऐसे बेंड हो गया, मतलब इतने से आपका बेंड हो गया, देखो इतने से डेविएट हुआ यहां पर। चलो भाई ठीक है, अब देखो अगर यहां पर ये सरफेस नहीं होता तो ये सीधा निकल जाता, ये और बेंड हो गया है, मतलब देखा जाए तो ये और बेंड हो गया है, है कि नहीं? तो अगर मैं बोलूं कि यहां पर दो बार डेविएशन हुआ है, एक बार यहां पर और एक बार यहां पर, तो टोटल डेविएशन कितना होगा? तो देखो ध्यान से, इसको हमने प्रोड्यूस किया तो ये फाइनल रे और इनिशियल रे के बीच का जो एंगल होगा that is angle of deviation. ठीक है, तो ये देखो ये रे ऐसे गई, फिर ऐसे डेविएट हुई, फिर ऐसे डेविएट हुई, है कि नहीं? तो तुम बताओ अगर मुझे देखना है फाइनल एंगल ऑफ डेविएशन, तो फाइनल रे को प्रोड्यूस करोगे और इनिशियल रे को प्रोड्यूस करोगे, वो जो एंगल होगा आप यही बोलोगे ना, हाँ इतने एंगल से फाइनली डेविएट हो गई है रे। ठीक है, तो angle of deviation is the angle between original incident ray and final emergent ray, है कि नहीं? ठीक है, तो ये होगा आपका angle of deviation. Is it clear? तो मैंने यहां पर वही लिख के रखा हुआ है, a ray of light incident from air to glass at interface AB, then ray bent toward the normal. तो वही जो मैंने बातें बोली हैं वो यहां पर आपको लिखा हुआ मिलेगा। ठीक है, तो ये था आपका सिंपल सा क्वेश्चन 27, आप लोग इसको नोट कर लें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है। देखो, how can we explain the reddish appearance of sun at sunrise और sunset, why does it not appear red at noon? ठीक है, वो ये बोल रहा है कि कैसे हम एक्सप्लेन करें कि जो सन है सनराइज या सनसेट के समय लाल दिखता है, लेकिन वही सन दिन के समय लाल नहीं दिखता है। तो भाई दिन के समय जो सन है ना वो व्हाइट दिखता है हमें। ठीक है, चलो मैं इसका एक्सप्लेनेशन देता हूं आपको, मैं सुनना ध्यान से। पहले बात करते हैं सनराइज और सनसेट की बात करते हैं। देखो सनसेट या सनराइज के समय जो सन है ना वो नियर टू होराइजन होता है, मतलब बहुत दूर होता है हमसे, ठीक है, वो सन। ठीक है, तो हम कहते हैं जो लीस्ट स्कैटर्ड कलर होंगी वही हमें विजिबल होंगी। पहली बात मैं आपको बता दूं कि स्कैटरिंग की वजह से कोई चीज हमें कोई कलर की दिखती है, ठीक है कि नहीं है। और हम ये कहते हैं कि scattering is inversely proportional to wavelength, मतलब जिस कलर की वेवलेंथ ज्यादा होगी उसकी स्कैटरिंग कम होगी, है कि नहीं, एंड वाइस वर्सा। ठीक है, तो सुनना ध्यान से, सन बहुत दूर है सनराइज या सनसेट के समय, ठीक है, तो वहां से निकली तो थी व्हाइट लाइट, लेकिन सबसे पहले कौन स्कैटर हो गया? आपका वॉलेट कलर, क्योंकि वॉलेट का वेवलेंथ कम होता है तो उसकी स्कैटरिंग क्वांटिटी ज्यादा होती है, तो वहीं पर आपका वॉलेट स्कैटर हो गया, है कि नहीं। फिर उसके बाद ब्लू स्कैटर हो गया, मतलब जो कम वेवलेंथ वाले कलर थे उनकी स्कैटरिंग ज्यादा अमाउंट में हो रही थी, तो वहीं पर वो खत्म हो गए, वो लॉन्गर डिस्टेंस ट्रैवल कर ही नहीं पाए। लेकिन जो रेड है ना उसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है तो उसकी स्कैटरिंग कम कम अमाउंट में होगी, तो अगर कम कम अमाउंट में स्कैटरिंग होगी तो उसका डिस्टेंस भी ज्यादा ट्रेवल्ड होगा, इसीलिए हमें वो चीज क्या दिखती है, लाल दिखती है, क्योंकि जो फाइनली स्कैटर्ड हमारे आंखों तक पहुंचेगी वो रेड वाली पहुंचेगी, है कि नहीं, ठीक है। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि जो डेंजर सिग्नल्स होते हैं उसमें हम रेड कलर इस्तेमाल करते हैं, क्यों? क्योंकि वो हमें दूर से दिख जाती है। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये तो हो गया आपका कि क्यों सन लाल दिखता है at the sun time of sunset और सनराइज। अब सुनो, दिन के समय ऐसा क्यों नहीं होता है? हम कहते हैं कि दिन के समय सन जो है वो अपने के अपने बहुत पास में होता है, है कि नहीं, मतलब एज कंपेयर टू सनराइज और सनसेट सन जो है वो पास में होता है, ठीक है। अब पास में होने की वजह से उतना वक्त ही नहीं मिला कि कोई कलर स्कैटर हो पाए, मतलब रेड का तो सवाल ही नहीं उठता कि वो स्कैटर हो जाए, क्योंकि एक तो उसकी स्कैटरिंग वैसे ही बहुत कम होती है, ऊपर से डिस्टेंस भी कम है, तो रेड अपीयरेंस तो हो ही नहीं सकता भाई। यहां तो मैं बोलूंगा कि जो ब्लू है वो भी बहुत कम अमाउंट में स्कैटरिंग हो पाती है because of, because of आपका शॉर्टर डिस्टेंस, ठीक है। तो शॉर्टर डिस्टेंस की वजह से वहां पर लीस्ट स्कैटरिंग होती है, इसीलिए हम कहते हैं कि भैया दिन के समय सन जो है वो व्हाइट दिखता है, लाल नहीं दिखेगा, है कि नहीं, ठीक है। तो ये कहानी होती है। तो ये जो जो मैंने बात बोली है आपसे वो सब आपको यहां पर लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। चलें तो आप लोग इसको नोट कर लें, ठीक है। चलो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29 में क्या कहता है। देखो, explain the phenomena of dispersion of white light through a glass prism using a suitable ray diagram. आप ये बताओ, डिस्पर्शन ऑफ व्हाइट लाइट का मतलब क्या होता है? The phenomena of splitting of white light into its constituent colours called as dispersion of light, ठीक है। मतलब कोई व्हाइट लाइट अगर स्प्लिट होती है सात कलर्स में, है कि नहीं, तो उसे हम कहते हैं डिस्पर्शन ऑफ लाइट। और वो सात कलर आपको पता है ना, विबग्योर होता है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red.
है कि नहीं? ठीक है। अब मुझे यहां पर एक्सप्लेन करना है डिस्पर्शन को थ्रू प्रिज्म। ये देखो ध्यान सुनो, यहां पर देखो ये डायग्राम है, ठीक है। ये आपका एक फेस जहां पर ये व्हाइट लाइट इंसिडेंट हुआ, ठीक है। अब देखो जैसे यहां पर इंसिडेंट होगा, यहां पर इसकी स्प्लिटिंग हो गई, तो यहां पर आप देखें ध्यान से, यहां पर आप देखना, यहां पर स्प्लिटिंग हुई है सात कलर में, मतलब सातों कलर का पाथ अलग अलग हो गया। क्योंकि बेटा ऐसा होता है यहां पर, क्यों? क्योंकि एयर में सातों कलर एक साथ मूव करते हैं, है कि नहीं? लेकिन जैसी किसी मीडियम में जाते हैं, हर कलर के लिए उस मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग हो जाता है, है कि नहीं? मतलब इसकी डिटेल कॉन्सेप्ट जो है वो आप लोग क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हो, लेकिन अभी सुन लो बस, ठीक है, कि जैसे जैसे ही किसी मीडियम में एंट्री होती है व्हाइट लाइट की, क्योंकि व्हाइट लाइट में सात कलर होते हैं, ठीक है, और जैसे ही किसी मीडियम में एंट्री होती है, हर कलर के लिए, हर कलर के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अलग होती है मटेरियल का। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर हर एक कलर के लिए अलग अलग होगा तो सबका बेंडिंग अमाउंट भी अलग अलग होगा। यहां पर देखो रेड की बेंडिंग सबसे कम हुई है, ये देखो ये रेड है, ये वाला, ये वाला, और ये क्या है, वॉलेट है। तो रेड की बेंडिंग सबसे कम और वॉलेट की बेंडिंग सबसे ज्यादा, तो सबका बेंडिंग अमाउंट अलग अलग है, तो ऑब्वियस सी बात है स्प्लिट तो होंगे ना यार, है कि नहीं? ठीक है, तो ये सेवन कलर्स यहां से निकले, फिर यहां पर आए तो यहां पर बेंडिंग होगी सबकी अवे फ्रॉम द नॉर्मल, ठीक है कि नहीं है? तो यहां पर आपको एक स्पेक्ट्रम दिख जाएगा सेवन कलर्स का, ठीक है, जिसमें आपका जो ऑर्डर होगा वो नीचे से विबग्योर होगा। ऑब्वियस सी बात है वॉलेट ज्यादा बेंड हुआ है, है ना, तो यहां पर विबग्योर नीचे से V I B G Y O R, ठीक है। तो ये है आपका explanation of dispersion of white light through a prism. Is it clear? ठीक है, तो आप लोग इसको नोट कर लें, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है, नोट कर लें पहले इसको आप लोग। चलें अब देखते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है थर्टी में। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी में बोलता है how does refraction take place in the atmosphere. Atmosphere में रिफ्रैक्शन कैसे होता है, ठीक है, चलो बताता हूं मैं आपको, पहले आगे देख लें क्या बोल रहा है। Why do stars twinkle but not the planets. ये तो अक्सर देखा है मैंने एग्जाम में आते हुए कि स्टार ट्विंकल क्यों करता है, प्लैनेट क्यों नहीं करता, इसका जवाब लिखने के लिए एग्जाम में अक्सर देखा है मैंने, तो इंपॉर्टेंट सवाल है अपने लिए ये, ठीक है। सुनना ध्यान से, पहले सवाल का जवाब कि रिफ्रैक्शन कैसे होता है एटमॉस्फेयर में। तो तुम ये बताओ रिफ्रैक्शन कब होता है? जब डेंसिटीज में, ऑप्टिकल डेंसिटी में डिफरेंस आ जाए।
है कि नहीं? और ऑप्टिकल डेंसिटी में डिफरेंस कब आता है? जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होती हो। तो हम कहते हैं कि जब हम एटमॉस्फेयर में आते हैं तो जैसे जैसे नीचे आएंगे ना, ठीक है, जैसे जैसे हाइट कम होगी ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू बढ़ती है। मतलब मीडियम जो है वो ऑप्टिकली डेंस होते जाता है, ठीक है। तो तुम बताओ, अगर मैं बोलूं कि ये पूरा एटमॉस्फेयर है, ठीक है, अब यहां पर मैं चार लेयर मान लेता हूं, ठीक है, तो आप बताओ ये जो लेयर है इसके ऊपर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है और इसके नीचे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है, मतलब ये रेयरर हो गया और ये डेंसर हो गया। तो जब रे ऑफ लाइट आएगी रेयरर टू डेंसर, तो ये बेंड होगी ना टुवर्ड द नॉर्मल। फिर उसके बाद देखा हमने नीचे एक और लेयर मान लिया हमने, तो आप बताओ यहां पर देखा कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और बढ़ गई, मतलब वो और बेंड हो जाएगा टुवर्ड द नॉर्मल, है कि नहीं? तो हम कहते हैं कि due to existence of very varying refractive index in the atmosphere refraction takes place, है कि नहीं? एटमॉस्फेयर में जो आपका एयर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैरी करता है, इस वजह से रिफ्रैक्शन होता है। Is it clear? ठीक है, तो ये तो जवाब हो गया आपके पहले क्वेश्चन का, जो कि मैंने यहां पर लिखा भी हुआ है कि since refractive index of layers of air is different, therefore when light enters the atmosphere it get bent toward the normal, मतलब रिफ्रैक्शन होता है। ठीक है, अब देखो स्टार्स ट्विंकल क्यों करता है, प्लैनेट क्यों नहीं करता। मेरी बात को सुनना ध्यान से, ठीक है। हम कहते हैं होता यह है कि जो स्टार है वो बहुत दूर होता है हमसे, बहुत दूर होता है, तो हम उसको एक पॉइंट सोर्स की तरह मानते हैं, ठीक है, पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट की तरह मानते हैं, ठीक है। तो जब स्टार से लाइट आती है, ठीक है, और जैसी ही उसकी एंट्री अर्थ एटमॉस्फेयर में होती है, ठीक है, तो वहां पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैरी कर रहा है, ठीक है, मतलब डाउन दी सरफेस, मतलब जैसे जैसे हाइट कम होता जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ रही है। तो तुम बताओ जो लाइट वहां से आएगी उसकी बेंडिंग टुवर्ड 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 होते जाएगी, है कि नहीं? तो तुम बताओ यहां पर रे ऑफ लाइट देखो बेंड हो करके, बेंड हो करके ये वाली रे पहुंच रही है उसके पास, तो जो ऑब्जर्वर होता है वो किसके अलोंग इमेज देखता है? जो फाइनल रे आ रही है उसके अलोंग इमेज देखता है ना वो। तो इस ऑब्जर्वर के पास ये वाली रे आ रही है फाइनली, तो इसके अलोंग देखेगा इमेज। मतलब एक्चुअली में स्टार का पोजीशन ये है, ठीक है, लेकिन उसको दिखेगा थोड़ा ऊपर।
ये एपरेंट पोजीशन है, है कि नहीं? अब मेरी बात को सुनना, ये ट्विंकल क्यों कर रहा है? ठीक है, हमने इमेज देख ली ऊपर, है ना, वो ट्विंकल क्यों अपीयर होता है? ठीक है, ट्विंकल का मतलब क्या होता है? लाइट की इंटेंसिटी में वेरिएशन। तो सुनना ध्यान से क्या होता है। देखो, जैसे ही आपका वो बेंड होता है टुवर्ड द नॉर्मल, ठीक है, अब क्या होता है, फिजिकल कंडीशन एटमॉस्फेयर का कांस्टेंट तो होता नहीं है। ठीक है, हम कहते हैं कि डाउन द जैसे आते हैं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ती है, कहीं ज्यादा अमाउंट से बढ़ रही है, कहीं कम अमाउंट से बढ़ रही है, तो कभी ज्यादा अमाउंट बेंडिंग हो रही है, कभी कम अमाउंट बेंडिंग हो रही है, है कि नहीं? बेंडिंग टुवर्ड द नॉर्मल हो रही है, लेकिन टुवर्ड द नॉर्मल में जो बेंडिंग का अमाउंट है वो कम ज्यादा हो रहा है। क्यों? क्योंकि फिजिकल कंडीशन जो है एटमॉस्फेयर का वो कांस्टेंट नहीं रहता, है ना। मतलब ये जो अपरेंट पोजीशन है वो कभी थोड़ा सा ऊपर, कभी थोड़ा सा नीचे, कभी थोड़ा सा ऊपर, कभी थोड़ा सा नीचे। तो अगर ये थोड़ा सा ऊपर होगा तो लाइट की इंटेंसिटी थोड़ी कम हो जाएगी, थोड़ा सा नीचे होगा तो लाइट की इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, है कि नहीं? तो क्योंकि फिजिकल कंडीशन एटमॉस्फेयर का कांस्टेंट नहीं होता है, इसलिए अपरेंट पोजीशन ऑफ स्टार जो है वो हल्का हल्का चेंज होता है, जिसकी वजह से लाइट की इंटेंसिटी हमें फ्लिकर्स लगती है, और उसी को हम कहते हैं ट्विंकलिंग इफेक्ट। उसी को हम कहते हैं ट्विंकलिंग इफेक्ट, है कि नहीं? तो ये बातें मैंने यहां पर लिखी हुई हैं, आप देखें जरा, मैं पढ़ता हूं, सुनना। Since, Since star is very far away from us, therefore it is considered as point source of light. When light from star enters the earth atmosphere, it bends towards the normal continuously due to varying refractive index of layers of atmosphere. And due to this refraction, apparent position of star is different from actual position. Since physical condition of earth atmosphere are not stationary, therefore apparent position of star fluctuate. कभी हल्का सा ऊपर, कभी हल्का सा नीचे, ठीक है। Therefore light from stars flickers, जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि लाइट की इंटेंसिटी में वेरिएशन आ रहा है, फ्लिकरिंग आ रही है। That is called as twinkling effect, ठीक है, which is called as twinkling effect, है कि नहीं? तो ये भी एक इल्यूजन है, ऐसा नहीं हो रहा कि स्टार वहीं पर रह के उसके अंदर की लाइट कम ज्यादा हो रही है, ठीक है, उसके पोजीशन में वेरिएशन है इसलिए ऐसी हो रही है, है कि नहीं? चलो ठीक है। अब प्लैनेट्स क्यों नहीं करते ट्विंकल? क्योंकि मेरी बात को सुनो, प्लैनेट जो है वो बहुत पास में होता है एज कंपेयर टू स्टार, ठीक है, तो बहुत पास में है तो उसको हम एक पॉइंट सोर्स की तरह नहीं मान सकते, उसको हम मानते हैं as a collection of point source. हम ये मानते हैं कि प्लैनेट्स के अंदर बहुत सारे पॉइंट सोर्सेज हैं और उसके अंदर के जितने भी पॉइंट सोर्सेज हैं प्लैनेट के अंदर, हर पॉइंट सोर्स ट्विंकल कर रहा होगा, लेकिन उसकी एवरेज ट्विंकलिंग क्या हो जाती है? नलिफाई।
है ना, इसलिए कहते हैं कि वहां पर प्लैनेट्स ट्विंकल नहीं करता है। ये सब स्टडीज बनाई गई हैं, ठीक है, वो ट्विंकल करता हुआ नहीं दिखता हमें, तो उसको लेके एक थ्योरी बनाई गई है, है कि नहीं, ठीक है। तो वही लिखा है मैंने, planets do not twinkle because it merge closer to earth, therefore it is considered as a collection of point source, and each point source twinkle but its average twinkling nullify. ठीक है, तो ये कहानी थी आपकी इस क्वेश्चन की, कंप्लीट हो गया यहां पर पूरा। तो यहां पर खत्म होता है अपना long answer question. Is it clear? And मैं आपको बता दूं कि जो आपका मैग्नेट ब्रेन है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि एक नंबर वन प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जो कि आपको फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करती है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको, आप जिस क्लास में हो, अभी तो आप ठीक है, आप टेंथ में हो, तो आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना हो वो आप सब्जेक्ट सर्च करो magnet brains डॉट कॉम पे, ठीक है। उसके बाद आप चैप्टर वहां पर सर्च करो, फिर आपको उस चैप्टर के टॉपिक सर्च करो, और जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऐसे आपको वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है, सो सिंपल। एंड एक और बात मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains ने बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है। यहां पर हिंदी मीडियम चैनल शुरू हुआ है Magnet Brains के थ्रू, जिसमें फ्री ऑनलाइन चीजें मिलेंगी आपको हिंदी मीडियम में, ठीक है। तो अभी तक इंग्लिश मीडियम में थे, अब हिंदी मीडियम में भी आ गए हैं, ताकि वो बच्चे भी इस चीज का फायदा ले पाएं, ठीक है। तो जो बच्चे भी आपके कांटेक्ट में हो हिंदी मीडियम के, उनको जरूर इसके बारे में बताएं, उनको कहें कि इसको सब्सक्राइब करें ताकि वो बेनिफिट ले पाएं। एंड लास्ट में बस मैं यही कहूंगा कि अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें, और चैनल में अगर आप नए हो तो तुरंत सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.